गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, स्वागत है आपका Wisdom Institute Of Life Sciences में। HPSC अपनी जो पॉलिसी है चार गुना की पॉलिसी कैटेगरी टू कैटेगरी बुलाना, उसके तहत एक रिजल्ट और उन्होंने निकाल दिया, फाइनल रिजल्ट आपका, और वो है आपका sub divisional engineer SDE civil की पोस्ट का। और बड़ा ज़रूरी है इसका जो रिजल्ट आया उसका एनालिसिस करना, तो हम उसका कंप्लीट एनालिसिस करते हैं, देखते हैं कि हाईएस्ट मार्क कितने गए हैं Interview और सब्जेक्टिव में। चलिए बात करते हैं, यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। देखिए इसमें नंबर चौवन तिरपन मिनिमम आपको पता है तिरपन लेने हैं, तिरपन से ऊपर वाला क्या है एग्जाम में क्वालिफाई हो जाता है, वो आपको सभी को पता ही है। जैसे, अ, ये सभी के दिए, अच्छा इसमें तो बावन पचास वाला भी लिया हुआ है, तो ये भी एक थोड़ी चीज़ समझनी पड़ेगी हमको कि क्या कैसा इन्होंने सिस्टम किया हुआ है, अ, क्या कंडीशन लगाई हुई है। चलिए अब इसमें हम हाईएस्ट नंबर देखते हैं। देखिए सौ, ये सौ नंबर है हाईएस्ट अभी तक जो डेढ़ सौ का आया है, इसमें हाईएस्ट सौ का जो मार्क है वो क्रॉस किया हुआ है। Interview में लोएस्ट और हाईएस्ट की बात करते हैं तो इसमें देखते हैं नाइन की रेंज में तो नहीं है अ, अभी तक, तो इस पेज में तो नीचे और देखते हैं। ये देखिए इसमें है आपके सौ से ऊपर नहीं है, और, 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 और no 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 देखना है, नो नहीं है, तो इसमें अभी तक आठ का ही दिखता है अपने को। आठ जो है, आठ नंबर, आठ, eight point five six number इसमें हाईएस्ट लगे हुए हैं। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, ठीक है। तो ये देखिए आपका नेक्स्ट पेज पे आ गए, मतलब एक सौ को भी क्रॉस कर दिया है। अनरिजर्व्ड कैटेगरी के आपके उम्मीदवार हैं और उनके एक सौ चार दशमलव पाँच जीरो नंबर दिए हुए हैं, तो इसका मतलब आपका सौ भी क्रॉस हुआ है। और Interview के हम बात करते हैं तो एट पॉइंट नाइन एट का हाईएस्ट यहाँ पर पहुँचा है कैंडिडेट Interview में, और देखते हैं कि इससे ज़्यादा भी है या नहीं है। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड पे फिर आपका सौ नंबर का है, अनरिजर्व कैटेगरी का स्टूडेंट है, ठीक है। लेकिन ये जो भाई साहब थे जिनको नंबर मिले हुए थे ये एबसेंट रहे Interview में, तो इसलिए इनका जो रिजल्ट है वो भी क्या है, एबसेंट है आपका। इसके अलावा Interview की बात कर लेते हैं हम, क्या नौ नंबर चले हैं नहीं। तो आपको भर्तियों के पैटर्न में आपको एक चीज़ दिख रही है कि इस भर्ती में एट पॉइंट नाइन एट आपके क्या मैक्सिमम है, तो उनका एक वो जो माइंड में फिक्स हो जाता है ना एग्जामिनर का कि इतने तक ही पहुंचना है मेरे को, तो वो आपका फिक्स हो जाता है। फिर पूरे रिजल्ट में आपको वही आपको देखने को मिलता है। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं और देखिए एक और स्टूडेंट है आपका अनरिजर्व कैटेगरी और E W S of Haryana एक सौ तीन दशमलव पाँच जीरो। और इस लाइन में हम Interview की बात करते हैं तो Interview की बात, बात, बात करते हैं तो यहाँ, अ, है नहीं, तो नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। ज़्यादा नहीं है, मतलब जो हम ढूंढ रहे हैं इस स्लाइड में आपके फिर देखिए आप सौ का जो हम ढूंढने की कोशिश कर रहे थे, सौ का फिर एक बच्चे ने मार्क, अ, छूने का प्रयास किया। और Interview की बात करें वही है, अ, इसमें एक इन्होंने क्राइटेरिया बना लिया कि आठ, साढ़े आठ, मतलब नौ तक देने हैं, नौ से ऊपर किसी को नहीं देने हैं। वही इसमें हमको पूरी स्लाइड में देखने को मिल रहा है। फिर एक सौ तीन यहाँ पर आपका जनरल अनरिजर्व्ड के आपको देखने को मिलते हैं नंबर, ठीक है। इसमें कुल मिला के इस पेपर में मुझे ऐसा लगा कि अच्छी मार्किंग हुई है। Interview में आपके चार, मुझे तीन नंबर तो दिखे ही नहीं कहीं, यानी चार से लेके इन्होंने रेंज रखी है नौ की Interview की। ऐसा अभी तक अभी तक देखने को मिला। एक दो पेज और बचा हुआ उसको और देख लेते हैं क्या ही कुछ उलटफेर हुआ है या नहीं हुआ। ये देखिए उलटफेर हुआ है और ये एक सौ नंबर, एक सौ नौ दशमलव पाँच जीरो तक हाईएस्ट नंबर गए हैं आपके एक सौ नौ पॉइंट पाँच जीरो, ठीक है। और Interview में भी देख लेते हैं कि क्या कोई उलटफेर की संभावना दिखती है। उसके बाद कंप्लीट डिटेल हम, ये आपका पेज उल्टा है थोड़ा, तो इस पेज को ऐसे ये मोबाइल को हमने घुमा लिया। इस पेज पे नहीं है, Interview में नहीं है। तो इस पूरे रिजल्ट से दो चीज़ें आपको मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। दो चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को, दो चीज़ें आपको समझनी चाहिए। क्या समझना चाहिए? नंबर एक चीज़ कि हाईएस्ट आपके एक सौ नौ है थ्योरी में, प्लस में अच्छे नंबर दिए हुए हैं थ्योरी में, अच्छी मार्किंग आपको देखने को मिली है। साथ में Interview में यूनिफॉर्मिटी आपको देखने को मिली है। जैसे जो पीजीटी के पिछले रिजल्ट आए थे, फाइन आर्ट का हो या चाहे फिजिकल एजुकेशन का हो, तो उसमें यूनिफॉर्मिटी नहीं थी। उसमें किसी के तो आठ दिए हुए हैं, किसी का एक लगाया हुआ है, किसी के जीरो पॉइंट सेवन लगाए हुए हैं, किसी के सात लगाए हुए हैं। इस Interview में यूनिफॉर्मिटी देखने को मिली है कि आपकी यहाँ पर चार से कम किसी का नहीं लगाया हुआ, ठीक है, और आठ पॉइंट नाइन एट से ज़्यादा किसी के नहीं, यानी इन्होंने रेंज रखी है चार से नौ की। तो ये देख के एक अच्छी चीज़ लगी है कि Interview में इन्होंने फेयर तरीके से, ट्रांसपेरेंसी तरीके से सभी बच्चों को रखा है। तो ये एक अच्छी खबर यहाँ से है। इसका वीडियो का लेके आने का मतलब क्या कि आप एंगेज रहो, आप Interview की तैयारी करते रहो, आपको एनालिसिस मिलता रहे कि क्या HPSC के रिजल्ट आ रहे हैं। धन्यवाद, आने वाले सभी एग्जाम को लेकर शुभकामनाएं।